हाल ही में 16 जुलाई 2022 को केंद्रीय परिवहन मंत्री गडकरी ने मध्य प्रदेश सरकार को एक पत्र जारी किया, जो आरटीओ चेक पोस्ट हो या फिर नेशनल हाईवे, जिस पर अवैध रूप से वसूली करते थे, उन पर लगाम लगाने के लिए परिवहन मंत्री गडकरी का पत्र जारी हुआ था। इसके बाद कुछ कांग्रेस के विधायक ने खुद परिवहन माफिया का पर्दाफाश किया था और आज जबलपुर आरटीओ संतोष पाल के यहाँ छापेमारी की कार्रवाई हो रही है। अगर मध्य प्रदेश सरकार सभी आरटीओ चेक पोस्ट प्रभारियों के यहाँ ईडी, सीबीआई के छापेमारी करने का आदेश जारी करती है तो भारी मात्रा में रुपए मिल सकते हैं। परिवहन माफिया का मुख्य भूमिका निभाता है परिवहन आयुक्त, जो भविष्य के गाड़ी मालिकों तथा ट्रांसपोर्टरों के तथा ट्रांसपोर्ट के क्षेत्र के लिए काफी हानिकारक साबित हो सकता है। पहली कार्रवाई मध्य प्रदेश में हुई है तो अब यह कार्रवाई nagpur में परिवहन मंत्री गडकरी द्वारा होने वाली है। ऐसे संकेत भाईचारा राजमार्ग परिवहन संस्थापक अध्यक्ष नरेंद्र मिश्रा ने किया है। भाईचारा राजमार्ग परिवहन सेवा सभी प्रकार के ट्रक चालक मालिक से अपील करती है कि आप किसी भी आरटीओ चेक पोस्ट पर रिश्वत न दें। देश के प्रधानमंत्री ने भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए देश की जनता के साथ और सहयोग मांगा है। राष्ट्र के हित में आप सभी साथ दें और परिवहन माफियों को खत्म करें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का साथ दे, भ्रष्टाचार के खिलाफ धरना प्रदर्शन करें, जिस जगह पर सभी से रिश्वत की मांग करें। ऐसी अपील ज्वाइंट एक्शन कमेटी अध्यक्ष प्रहलाद अग्रवाल ने की है।
संतोष पाल वो माफिया सरगना है आरटीओ परिवहन विभाग का, जो कि पूरे जबलपुर जिला मध्य प्रदेश के अंतर्गत आता है। चारों तरफ उसका आतंक ही आतंक छाया हुआ था, जिसकी आज आयकर विभाग की टीम छापेमारी कर रही है और अभी तक 300 करोड़ से ऊपर की संपत्ति बरामद की जा चुकी है। ये तो न मामूली है। आज नितिन गडकरी साहब जो लेटर एक जारी किए थे 4 जुलाई 2022 में, 4 जुलाई दो हज़ार बाईस, सॉरी, सोलह जुलाई, सोलह जुलाई 2022 में जो उन्होंने एक लेटर जारी किए थे मुख्यमंत्री जी के नाम से कि मध्य प्रदेश राज्य सरकार की बदनामी हो रही है, परिवहन माफिया का आतंक छा चुका है, आप इसे खत्म करें। तो आज गडकरी जी के लेटर का कहीं न कहीं असर दिखाई देना चालू हो गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने लाल किले से ही 15 अगस्त 2022 को उन्होंने ऐलान किया था कि भ्रष्टाचारियों के खिलाफ लड़ना हर आदमी का अधिकार है और जब तक हर आदमी इन माफियाओं के खिलाफ नहीं लड़ेगा, जब तक हमें संपूर्ण रूप से परिवहन विभाग से, परिवहन माफिया से आज़ादी नहीं मिलेगी। इस आज़ादी के लिए हर ट्रक चालक मालक को सड़कों पर उतरना होगा, हर नागरिक को उतरना होगा, हर सरकारी ऑफिसर को उतरना होगा। आज इसकी शुरुआत जबलपुर से आरटीओ से हो चुकी है और हम मध्य प्रदेश सरकार से भी मांग करते हैं, माननीय शिवराज सिंह जी से भी प्रार्थना करते हैं कि मध्य प्रदेश में जो भी 40-45 आरटीओ चेक पोस्ट लगे हुए हैं, सभी आरटीओ चेक पोस्ट में अगर ऐसी ईडी और सीबीआई की रेट मारी जाए तो मध्य प्रदेश के आरटीओ चेक पोस्ट से ही करोड़ों रुपए एक चेक पोस्ट से निकलेंगे और आरटीओ अधिकारी से लेकर एक छोटे से छोटे कर्मचारी तक, और जब हम परिवहन आयुक्त के यहाँ इस तरह की रेट और सीबीआई की छापे मारने का कार्य सरकार करेगी तो हमको ऐसा लगता है कि पूरे हिंदुस्तान का कर्जा केवल सिर्फ और सिर्फ मध्य प्रदेश के परिवहन माफिया से ही उतर सकता है, क्योंकि माफिया के पास इतना पैसा है, जैसा आप हमारे प्रधानमंत्री जी ने बोले थे कि किसी के पास इतना चोरी का धन है कि उनको पैसा रखने के लिए जगह नहीं है, और किसी गरीब आदमी आज फुटपाथ पे सो रहा है, उसके पास दो वक्त की रोटी खाने की नहीं है, न तन पे कपड़ा पहनने का है। तो हम मध्य प्रदेश सरकार से बार बार निवेदन करते हैं।
BCN news के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल।